मेरा नाम PRAVEEN SINGH, आप देख रहे हो ना प्यार शांति praveen exam u। मैं इस वीडियो में आप सभी को बता दूंगा कि navodaya vidyalaya exam मतलब वहाँ पे एग्जाम देते समय क्या-क्या चीज़ ले जा सकते हैं, क्या-क्या नहीं ले जा सकते हैं और क्या छूट जाएगा तो आपको एग्जाम सेंटर में नहीं घुसने दिया जाएगा और क्या ले जाना एकदम कंपलसरी और क्या नहीं ले जा सकते हैं, सभी चीज़ के बारे में बताऊँगा। और इन सभी चीज़ों को देख लीजिएगा, नहीं तो बाद में पछताने लगेंगे कि शायद मैंने देखा रहता तो ये सब चीज़ लेके चला गया रहता, नहीं तो इस समय जाकर प्रॉब्लम हो रहा है। टेन के के बहुत करीब हैं, तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कर दीजिए। टेन के जल्दी से सब्सक्राइबर कंप्लीट करवा दीजिए, इस समय नाइन के से ऊपर हो चुके हैं तो। और Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। पेपर हो जाएगा तो आप उसका पीडीएफ बना करके हमारे Instagram पर सेंड कर दीजिएगा, तभी तो आंसर की आप सभी को दे पाऊंगा कि क्या होगा इसका आंसर की। तो पहला नंबर बात करते हैं, पहले क्या क्या मतलब सबसे इंपॉर्टेंट होता है एडमिट कार्ड। एडमिट कार्ड आप नहीं ले जाएंगे तो आपको क्या मतलब आपका क्या प्रूफ रहेगा कि आप एग्जाम में मतलब एग्जाम के लिए फॉर्म भरे हैं या नहीं भरे हैं, आप हैं या नहीं हैं। तो ऐसे एडमिट कार्ड एकदम कंपलसरी होता है। पहले ही एडमिट कार्ड एकदम सही से रख लीजिएगा, कोई भी उस पर मतलब ज़्यादा ख़राब हो गया होगा तो फिर से निकाल सकते हैं, जा करके वेबसाइट से निकाल सकते हैं, फिर से डाउनलोड करके उसका हार्ड कॉपी ले लीजिएगा, उसका मोबाइल में पीडीएफ मत लीजिएगा। उसके जाके कोई भी मतलब शॉप हो या कहीं से भी उसका हार्ड कॉपी निकलवा करके तब जा करके उसको देख लीजिएगा, अच्छे से अच्छे से रीड कर लीजिएगा, सब इंफॉर्मेशन सही है या नहीं है, आपका नाम सही है या नहीं है, जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो भी सही है या सिग्नेचर वो भी सही है या नहीं है। अगर आप सभी को उसमें कोई मिस्टेक लग रहा है कि ये नहीं होना चाहिए, ये हो गया है, तो आप सिंपली क्या कर सकते हैं, उस जिस स्कूल का आपने फॉर्म भरा है, मान लीजिए कि navodaya vidyalaya एक ही नहीं रहता है, हर मतलब हर डिस्ट्रिक्ट में एक navodaya vidyalaya होता है, कहीं नहीं भी होता है, तो क्या कीजिएगा, उस डिस्ट्रिक्ट के प्रिंसिपल से जिस स्कूल का आपने फॉर्म भरा है उससे कांटेक्ट कीजिएगा। आप सोचेंगे उस स्कूल पे जाना पड़ेगा, लेकिन नहीं, आप मान लीजिए कि आपको डायरेक्टली कांटेक्ट करना है घर से ही, तो आप सिंपली गूगल पे जाइए, गूगल पे सर्च करेंगे, जो भी स्कूल रहेगा आपका उस, मतलब navodaya vidyalaya जो स्कूल रहेगा उसका नाम लिख दीजिएगा तो उसका ऑफिशियल वेबसाइट आएगा, वहाँ से जा करके आप मतलब उस स्कूल का जो होता है क्या कहते हैं जीमेल आईडी होता है, उसको ले करके आप फिर से आप मैसेज कर देंगे कि ये ये प्रॉब्लम है, अपने जो एडमिट कार्ड रहता है उसका स्क्रीनशॉट ले करके उसमें ऐड करके बढ़िया तरह से बता दीजिए कि ये प्रॉब्लम है कि ऐसे सॉल्व किया जाए। आप एग्जाम से पहले ये सब कर लीजिएगा, मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, कोई भी प्रॉब्लम हो तो डायरेक्ट उस स्कूल के प्रिंसिपल से कांटेक्ट कर सकते हैं, और भी ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो वहाँ पे स्कूल पे भी जा सकते हैं, अगर आपके पास टाइम है और जानते हैं स्कूल कहाँ पे है तो पहले ही जा सकते हैं। अब नेक्स्ट पार्ट कर लेते हैं, नेक्स्ट क्या है हम लोगों का, नेक्स्ट है सैनिटाइजर और मास्क। मतलब सैनिटाइजर तो हर किसी को अब मतलब कंपलसरी है ले जाना, पचास एम एल का सैनिटाइजर रहेगा तो हो जाएगा, वो भी सैनिटाइजर एकदम ट्रांसपेरेंट बोतल में होना चाहिए, नहीं तो छोटा चीज़ में कोई और चीज़ लेते जाएंगे उसमें फार्मूला रहेगा और चीज़ रहेगा, तो ऐसे चीटिंग का ज़्यादा चांस बनने लगेगा। तो ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, आर पार दिखाई देने वाला होना चाहिए जो भी बोतल रहेगा, तो उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिए कि आप सैनिटाइजर ले लीजिए। और मास्क, मतलब मास्क हमेशा लगाए रहिएगा जितना देर तक आप exam center में रहेंगे और एग्जाम से बाहर रहेंगे। और उसके बाद से exam center मान लीजिए कि 10 बजे से आप सभी का एग्जाम है, 10 बजे से एग्जाम है तो आप 9 बजे वहाँ पहुँच जाइएगा, जहाँ पे एग्जाम देना है वहाँ पे 9 बजे पहुँच जाइएगा। लेकिन अधिकतर होता है navodaya vidyalaya, navodaya vidyalaya में ही exam center जाता है, नहीं तो अदरवाइज इधर उधर कभी कभी चला जाता है। तो आप क्या कीजिएगा सिंपली, तो 9 बजे आप वहाँ पे पहुँच जाइएगा। पहुँचने के बाद साढ़े नौ बजे मतलब नौ तीस पे आप सभी को एंट्री मिल जाएगा क्लास में जाने के लिए। क्लास में आप सिंपली वहाँ पे जाके बैठ जाइएगा और क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा आपको, सब चीज़ उसके बारे में बताया जाएगा कि क्या होगा क्या नहीं होगा, इस सब चीज़ के बारे में बताया जाएगा कि उसका पीडीएफ मतलब ओएमआर सीट कहाँ है। और एक चीज़ और सबसे बड़ा गलती होता है, आप अपना बुकलेट नंबर देख लीजिएगा। बुकलेट नंबर वही होता है जैसे कि सेट नंबर होता है, जो कौन सा सेट है A B C D D लिखा रहेगा या ऊपर साइड में बुकलेट नंबर लिखा रहेगा, वो ध्यान में रख लीजिएगा। और क्वेश्चन को मान लीजिए सील जब उसका ओपन किया जाएगा तो क्वेश्चन को मिला लीजिएगा, क्या एक से लेकर हंड्रेड तक एकदम सीरियल वाइज नंबर है या नहीं है। अगर आपके साथ कोई ऐसा मिस्टेक होता है जैसे कि 1 2 3 4, उसके बाद से 8 9 10, फिर से 12 13 14 15, ऐसे मतलब बीच में कहीं कहीं गैप है, कहीं कहीं वही नंबर फिर से दूसरी जगह आ गया है, तो आप उस जिस क्लास में हैं उस क्लास के टीचर से बता सकते हैं कि ये ये प्रॉब्लम है। अगर आपका 100 क्वेश्चन, टोटल 100 क्वेश्चन ही है, तब भी आप कंटेक्ट कर सकते हैं कि मेरा 100 क्वेश्चन है, तो आपको मतलब वो सही करके मिल जाएगा या दूसरा क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। तो ऐसे करके कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं करना है, कभी भी डरना नहीं है। जो भी आप मतलब जो भी मिस्टेक है वो पूछ सकते हैं। और ये मत पूछ दीजिएगा कि सर ये क्वेश्चन मुझसे नहीं आ रहा है, अब क्या होगा सर, ये गलत दिया है। लेकिन देखिए वो पेपर कोई एक आदमी नहीं बनाता है, बहुत से लोग, बहुत से टीचर, बहुत से बड़े-बड़े एग्जामिनर मिल के बनाते हैं। तो आप गलती निकालेंगे तो ऐसा नहीं होगा। मान लीजिए कि आपको एक क्वेश्चन नहीं आ रहा है, आप कहने लगे सर मेरा ये क्वेश्चन गल ये क्वेश्चन गलत है, इस क्वेश्चन को सही कराइए सर, ऐसा नहीं हो पाएगा। मैं पर्सनली बता रहा हूँ, ऐसा नहीं हो पाएगा। बहुत लड़के, मैंने जब एग्जाम दिया था तो बहुत लड़के ऐसा पूछ रहे थे, लेकिन हम लोग जानते थे पहले से, तो हम लोग अपना सॉल्व कर रहे थे। और एक बात ध्यान देना है, वहाँ पे किसी और जो आपको अननोन पर्सन है, जैसे कि आप किसी से नहीं जानते और उससे बातचीत मत कीजिएगा, क्योंकि आपका भी माइंड डिस्टर्ब हो जाएगा या उसका भी डिस्टर्ब हो सकता है, तो ऐसे मत कीजिएगा। और भी बहुत से प्रॉब्लम आ सकता है, जैसे कि आप exam center में बैठेंगे तो किसी से इधर उधर पूछ पाछ मत कीजिएगा, पहला आंसर क्या होगा जी फलाना, पहला आंसर क्या होगा ढिमका, ऐसा मत पूछिएगा। ऐसे पूछेंगे तो आप, आपका तो गलत होगा ही होगा, लेकिन वो भी डिस्टर्ब होगा, टीचर को पता चलेगा तो उससे भी, उसको भी हटा दिया जाएगा, एग्जाम से डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से दोनों लोगों को देखिएगा। अगर आपका कोई जान पहचान का आपका दोस्त है तब उससे आप पूछ सकते हैं। अगर आपके उसी रूम में है, उसी के एक डेस्क दो डेस्क के आसपास है, तो ऐसे मतलब वहाँ पे चीटिंग तो नहीं होता है। चीटिंग होता भी है तो आप समझिए कि सब बुकलेट नंबर, सब सेट नंबर, जो सेट का पेपर रहेगा वो सब अलग अलग रहता है। मान लीजिए पहला क्वेश्चन इसमें मेरा कुछ और है, लेकिन वही पहला क्वेश्चन दूसरे बंदे में वो दसवां नंबर पर रहेगा, ग्यारहवां नंबर पर रहेगा या छठवां सातवां नंबर पर रहेगा, ऐसे रहता है क्वेश्चन। तो आप इस पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। और मैंने क्या क्या बता दिया उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा कि ये सब नहीं चीज़ छूटना चाहिए। और एक चीज़ है, आपको कोई भी जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस नहीं ले जाना है, जैसे ऑर्डिनरी रिस्ट और मतलब जैसे एप्पल वॉच आता है या बढ़िया बढ़िया वॉच नहीं आता है जो हाथ में लगाया जाता है, वो सब नहीं लेके जाना। वो पहले ही निकाल दिया जाएगा, पहले ही चेकआउट करके देख के हटा दिया जाएगा, क्योंकि उसमें कैलकुलेटर, मोबाइल, मतलब जो भी कॉन्टैक्ट करने वाला रहेगा सब चीज़ अवेलेबल रहता है, तो इस सबसे दूर रहिएगा। और भी जितना भी घड़ी है, आप कैसे घड़ी ले जा सकते हैं, जो कंपास वाला रहता है, जैसे कि जो सुई वाला घड़ी रहता है उसको ले जा सकते हैं, कंपास नहीं, सुई वाला घड़ी को ले जा सकते हैं। और, और भी जैसे कि डिजिटल घड़ी होता है उसको बहुत कम ही, मतलब वो बहुत कम ही अलाउ होता है, लेकिन वहाँ पे आधा आधा घंटा पे बेल लगता रहेगा कि आधा घंटा हो गया है आपका बेल, ऐसे अलर्ट रहेंगे और बार बार घड़ी देखेंगे कि इतना मिनट बचा है, इतना मिनट बचा है, तो ऐसे करके आपका टाइम ज़्यादा ख़त्म हो जाएगा वैसे घड़ी देखने में। तो अब मैं कहूँगा कि अपना मतलब आप अच्छे से तैयारी किए हैं तो अपने जगह फोकस कीजिएगा। जैसे कि मान लीजिए जो क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हैं आप, उस क्वेश्चन पेपर के अलावा आपको कोई भी कुछ भी मतलब डिस्ट्रैक्शन नहीं, कोई भी क्या बात, बात कर रहा है, क्या हल्ला कर रहा है, क्या अपने मज़े कर रहा है। मान लीजिए जो नहीं पढ़ के आएगा, नहीं कुछ जानते रहेगा, तो वो क्या करेगा, दूसरों को डिस्टर्ब करेगा कि वो भी पास ना हो। तो ऐसे मत कीजिएगा और अपने आप से मतलब रखिएगा कि मैंने कितना सॉल्व किया है, कितना नहीं किया है। और क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका मैंने बहुत से वीडियो में बता, बता दिया है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। navodaya vidyalaya ऑल इन्फॉर्मेशन वाले प्लेलिस्ट पे जाएंगे या मेरे चैनल पे जाएगा, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में सभी वीडियो मिल जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का भी जल्दी से जल्दी जाके देख के देख लीजिएगा एग्जाम से पहले ही। और एग्जाम सेंटर में आपको कोई भी ऐसा हरकत नहीं करना है जिसके वजह से सभी का सभी को प्रॉब्लम हो और ऐसा लड़ाई झगड़ा कुछ भी ऐसा फालतूगिरी नहीं करना है। ऐसे करेंगे तो आपके ऊपर लीगल एक्शन हो सकता है, पहले ही डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, तो ऐसे मत कीजिएगा। और भी बहुत से रूल क्राइटेरिया होता है तो वो सब नॉर्मल रहता है, तो बस आप जाइएगा तो वहाँ पे देखिए डरिए डरेंगे डरिएगा मत, वहाँ पे डरने मतलब थोड़ा होपलेस हो जाएंगे पहले पहले बार पेपर होगा तो, और दूसरे तीसरे बार होगा मतलब ऐसे पेपर और भी स्कूल का दिए होंगे तो नहीं हो पाएंगे। तो मैं यही कहूँगा कि वीडियो में इतना ही है। और प्लेलिस्ट देखना चाहते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट और navodaya vidyalaya का फुल इन्फॉर्मेशन वाला, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या मेरे चैनल पर जा करके प्लेलिस्ट वाले सेक्शन पर देख सकते हैं, पूरा मिल जाएगा। आप एक एक वीडियो को देख सकते हैं जो जो आपको लगता है कि मुझे देखना चाहिए।